Welcome to my YouTube channel Captain P Kumar. आज जो मैं आपसे बात करूंगा, एक बच्चे की क्वेरी है, like can anybody become a pilot who is not from science background, जिसके पास Arts है या कॉमर्स है। तो ये बहुत बड़ा मिथ है दोस्त, तुम्हारा ही नहीं, ये दुनिया में आधे से ज़्यादा जनता को ये मिथ है कि भाई जो बंदा साइंस से पढ़ा लिखा नहीं है वो Pilot नहीं बन सकता। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। ऐसे मैं कम से कम 2000 पायलटों को जानता हूं जो साइंस से नहीं थे। अगर नहीं है तो DGCA का अब ये क्या इंडिया में है, कई कंट्रीज ऐसे हैं जिसमें साइंस की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। तो क्या है सबसे इसका सीधा सीधा जवाब है, हाँ भाई हाँ, आप Pilot बन सकते हो। उसका एक तरीका है कि nios से आप फिजिक्स एंड मैथ्स अलग से पास कर लो, वो आपको बाकी के सब्जेक्ट का क्रेडिट दे करके आपको अलाउ कर देते हैं। उसके लिए आपको फिजिक्स एंड मैथ्स थोड़ी सी पढ़नी पड़ेगी। ये एक बेसिक रिक्वायरमेंट है। लेकिन एक चीज और आगे सुन लो कि ऐसा नहीं है कि आपने अगर फिजिक्स एंड मैथ्स नहीं कर रखी है तो पता नहीं क्या होगा, आगे कैसी पढ़ाई होती होगी, मैं तो बहुत वीक था मैथ में, फिजिक्स में। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये जो Pilot की पढ़ाई होती है, जो सब्जेक्ट्स होते हैं, जैसे नेविगेशन हो गया, मिटियोरोलॉजी हो गई, आपका टेक्निकल हो गया, आपका रेगुलेशन हो गया, स्पेसिफिक हो गया, आरटी हो गई, ये सारे सब्जेक्ट्स बिल्कुल अलग हैं। इनका साइंस से कोई लेना देना नहीं है। तो जितनी मेहनत एक साइंस वाले को करनी होगी, उतनी ही मेहनत Arts और कॉमर्स वाले को भी करनी पड़ती है, बराबर। तो इसमें कोई भेदभाव नहीं है। ऐसा बिल्कुल मत सोचो कि आपको साइंस नहीं आती, आपके पास फिजिक्स नहीं थी तो Pilot बनने में कोई तकलीफ होगी, नहीं होगी बिल्कुल भी। मेरे पास इतने बच्चे हैं जो कॉमर्स और Arts से हैं, एक बार में DGCA के पेपर पास करते हैं सारे। तो ये बिल्कुल अलग पढ़ाई है। तो इस मिथ को खत्म करो। अगर Pilot बनना है तो nios ओपन से, national institute of open schooling से आप अपना फिजिक्स और मैथ्स क्लियर करो। बाकी का प्रोसेस तो फिर बाकी की वीडियोस में मैंने बता ही रखा है। अगर फिर भी कोई सवाल है तो कमेंट कर देना, मैं आपको जवाब दे दूंगा। Thank you so much, Captain P Kumar. Here you go, your checklist. Like, subscribe and share. Thank you for watching.